नमस्कार सभी जनता को, good morning, good afternoon, good night. जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो आज की वीडियो लेक्चर में अपन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखेंगे। इसका Part -2 है, ये पार्ट 1 आपने देख लिया होगा, नहीं देखा तो इसका लिंक आपको नीचे मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जा कर के विजिट कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट की, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज शुरू की गई है। अगर सीरीज से आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे दबाइए, साथ ही घंटे वाले आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बिल्कुल टाइम पर। तो स्टार्ट करते हैं। तो पार्ट 1 में अपन ने 8 क्वेश्चन देख लिए थे। तो क्वेश्चन नंबर ये 9 है, साहेब सेज मतलब साहेब ने कहा, कहता है, ठीक है, साहेब सेज, साहेब कहता है, I some time find a rupee, यानी कि मैं, अ, कई बार, फाइंड मतलब प्राप्त हो जाता, मुझे कई बार प्राप्त हो जाता एक रुपी, इवन यहाँ तक कि आ और बीच में रुपी नोट, मतलब कई बार मुझे 100 रुपीज़ प्राप्त हो जाता है या 10 या 1 या 5, तो उसे 10 रुपीज़ का भी नोट प्राप्त हो जाता है। तो यहाँ पे आएगा 10, ठीक है। साहब ने कहा, साहब कहता है कि मुझे कई बार 1 रुपये का नोट और यहाँ तक कि 10 का नोट भी प्राप्त हो जाता है, मिल जाता है कूड़ा करकट बीनते समय, ठीक है। उसके बाद है question number 10, every other family in, uh, Firozabad is engaged in making, ठीक है, यानी कि फिरोजाबाद में अन्य दूसरे परिवार इज हैं, इंजेड मतलब लगे हुए, ठीक है, इन मेकिंग मतलब बनाने में, क्या बनाने में लगे हुए हैं, ग्लास प्रोडक्ट या स्पेरल या फिर गिफ्ट आइटम या फिर बैंगल्स। बैंगल्स का मतलब होता है चूड़ियाँ, तो फिरोजाबाद में दूसरे परिवार भी चूड़ियाँ बनाने में लगे हुए हैं, ठीक है। और एवरी अदर फैमिली मतलब अन्य प्रत्येक परिवार भी फिरोजाबाद में चूड़ियाँ बनाने में लगे हैं। इंजेड का मतलब होता है लगे रहना, ठीक है, जुड़े होना होता है, लगे होना होता है, ठीक है। अबाउट, अब यहाँ पे तो कुछ भरा जाएगा, children work day and night in the glass furnace with high temperature. तो यहाँ पे अबाउट मतलब यहाँ पे संख्या है, ठीक है, तो 20,000 लोग, 10,000, 20,000 या 30 या नोन मतलब कोई नहीं। तो यहाँ पे 20,000 चिल्ड्रन यानी कि 20,000 बच्चे वर्क करते हैं मतलब कार्य करते हैं, डे एंड नाइट रात दिन, इन द ग्लास फर्नेस मतलब शीशे की भट्टी में, जहाँ चूड़ियाँ बनाने वाली जो शीशे की भट्टी है, ठीक है, फर्नेस, ग्लास फर्नेस, फर्नेस का मतलब होता है भट्टियों में काम करते हैं, ठीक है, विद हाई टेम्परेचर मतलब बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर में, ठीक है, तापमान में, अधिक तापमान में, 20,000 से भी ज़्यादा, ठीक है, तो ये इसे अच्छे से याद करो। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 12 मतलब 12, आई वांट मैं चाहता हूँ, टू बी बनना या मैं होना चाहता हूँ या बनना चाहता हूँ, आ, आ मैकेनिक मुकेश रिपीट, मुकेश ने आ, मतलब रिपीट किया, ठीक है, मुकेश ने रिपीट किया कि मैं बनना चाहता हूँ, I want to be a, क्या बनना चाहता हूँ, बाइक, कार या मोटर या एयरप्लेन। तो वो मोटर मैकेनिक बनना चाहता था, ठीक है। मुकेश ने, मुकेश मोटर मैकेनिक बनना चाहता था। तो आई होप आपको ये तो क्लियर हो गए होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे। Once upon a time there, एक बार वहाँ वाज अ मैन, एक व्यक्ति, वेंट मतलब गया, अराउंड मतलब चारों तरफ, सेलिंग मतलब बेचने। एक बार वहाँ चारों तरफ एक व्यक्ति बेचने गया। स्मॉल मतलब छोटी, रैट मतलब चूहा दानियाँ, छोटी चूहा दानियाँ बेचने गया था, ठीक है। ऑफ मतलब कि जो किसकी थी, प्लास्टिक की थी या वायर की या वास्ट मटेरियल या नॉन। तो प्लास्टिक की तो नहीं होती, वो तार की बनी होती है। वायर का मतलब होता है तार, ठीक है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन यानी कि चौदह। द होल वर्ल्ड पूरा संसार, इट्स मतलब यह लैंड्स ज़मीन है, एंड सी का मतलब समुद्र, इट्स सिटी या सिटी और गांव, विलेज का मतलब गांव होता है। बाज नथिंग कुछ भी नहीं था। व्हाट बिग क्या था, फॉर्म, गेम, वर्ल्ड या रैट रैप। तो मतलब ये रैट रैप है, चूहादानी है, ठीक है। यानी कि ये पूरा संसार ना, ज़मीन और समुद्र और जो शहर हैं, गांव है, ये कुछ भी नहीं है। ये क्या है, व्हाट बिग रैट रैप मतलब ये बड़ी सी चूहादानी के अलावा कुछ नहीं है, ठीक है। तो वो व्यक्ति अपने मन में सोचता है कि ये पूरा संसार, ज़मीन और मतलब गांव, शहर, ये कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक बड़ी सी चूहादानी के अलावा। ये सब कुछ क्या है, एक बड़ी सी चूहादानी है, ठीक है, पूरा संसार, द होल वर्ल्ड, ठीक है। उसके बाद हमारा फिफ्टीन, द मास्टर स्मिथ, मतलब जो मास्टर का मतलब होता है यहाँ स्वामी, स्मिथ मतलब होता है लोहार, मुख्य लोहार, ठीक है। लोहे का जो मालिक होता है उसे हम बोलते हैं मास्टर स्मिथ, मतलब मुख्य लोहार। एंड और हिज हेल्पर, यानी कि उसका जो हेल्पर है, जो सहायता करने वाला है, जैसे एक तो मेन है लोहार और उसका एक हेल्पर है जो सहायता कर रहा है, ठीक है। तो मुख्य लोहार एंड हिज हेल्पर, उसका जो हेल्पर है, सिट मतलब बैठे, इन डार्क मतलब अंधेरे में, फॉर्ग नियर मतलब कहाँ, फॉर्ग का मतलब होता है ढलाई, जो जहाँ पर ढलाई होती है लोहे की, ठीक है, और नियर ढलाई, नियर द फर्नर्स यानी कि ढलाई वाली भट्टी के पास, ठीक है। नियर का मतलब होता है पास। वेटिंग मतलब इंतजार कर रहे हैं, फॉर द आयरन मतलब किस आयरन का इंतजार कर रहे हैं, रो या फिर सॉलिड, सॉलिड का मतलब ठोस, या फिर विड या फिर पिग। तो यहाँ पे आएगा पिग, ठीक है। तो ये तो नहीं लगाना है, इसमें क्या आएगा पिग। पिग का मतलब होता है कच्चे, कच्चे लोहे का इंतजार कर रहे थे वो, ठीक है, यानी कि जो भट्टी से कच्चा लोहा निकलेगा उसका वो इंतजार कर रहे थे, ठीक है।
उसके बाद है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यानी कि सोलह, द मास्टर आयरन मास्टर, इसका मतलब भी है लोहार, मुख्य लोहार, ठीक है, iron master and the daughter, daughter का मतलब उसकी पुत्री, और the iron master and the daughter मतलब लो, मुख्य लोहार और उसकी पुत्री, रिटर्न मतलब लौट रहे थे, फ्रॉम से द चर्च, चर्च से, एट अबाउट ओ क्लॉक मतलब कितने बजे लौट रहे थे वो, तो नौ बजे या नाइन या टेन या इलेवन या ट्वेल्व, तो यहाँ पे इसका सही आंसर है दस बजे यानी कि टेन, तो यहाँ पर आएगा टेन ओ क्लॉक। ओ क्लॉक हमेशा हम समय के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो आयरन मास्टर और उसकी जो बेटी थी वो चर्च से दस बजे लौट रहे थे, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे और नेक्स्ट वीडियो में अदर महत्वपूर्ण जितने भी होंगे वो कवर कर लेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करें और।